घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चूने के पानी से बच्चों और बड़ों के लिए कौन-कौन से फ़ायदे होते हैं और कौन-कौन से रोगों से हमें ये चूने का पानी यानी lime water बचाता है। दोस्तों, चूने का पानी बच्चों के लिए अमृत की तरह होता है। इसके सेवन से बच्चे निरोग और हष्ट-पुष्ट बनते हैं। अगर बच्चे का जिगर खराब हो गया हो या पुष्ट ना हो या बच्चा माँ का दूध फेंक देता हो, उल्टी कर देता हो, तो उसे चूने का पानी पिलाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। उसका हाजमा ठीक रहता है। अजीर्ण या बदहजमी के दस्त और अम्लता से पैदा हुई उल्टी इस चूने के पानी के सेवन से फ़ायदा हो जाता है। इससे बच्चे कैल्शियम की कमी से होने वाले अनेक तरह के रोगों से बचकर बच्चे पुष्ट और हेल्दी बनते हैं। दोस्तों, बड़ों के लिए भी इसके ढेर सारे फ़ायदे हैं। इससे जोड़ों का दर्द, खून की कमी, हड्डियों की कमजोरी, दांतों की कमजोरी, पुरुष रोग और इसी तरह के बहुत सारे रोगों से बड़े भी मुक्त हो जाते हैं। हम सबसे पहले आपको ये बताना चाहेंगे कि चूने का पानी बनाने का तरीका क्या होता है। दोस्तों, एक आप मटका लें या किसी भी मिट्टी के बर्तन में आप 60 ग्राम बिना बुझा हुआ चूना लें, यानी डली वाला चूना ले लें और उसमें 20 गुना पानी यानी 1200 ग्राम या फिर जो पानी की बोतल होती है वो दो बोतल पानी उसमें आप डाल दीजिए। 60 ग्राम आपको बिना बुझा हुआ चूना लेना है और उसमें दो बोतल पानी आपने डालना है। और इसको डालने के बाद आप इसे थोड़ी-थोड़ी देर में किसी भी लकड़ी से या किसी भी तरह से आप उसको हिला दें, उसको उसमें बार-बार मिक्स कर दें, चूना उसमें अच्छी तरह से घुल जाएगा। फिर 24 घंटे बाद पानी जब बिल्कुल निथर जाए, चूना नीचे बैठ जाए, तो आप देखेंगे कि पानी के ऊपर भी एक पतली सी परत आएगी। उस परत को उतार दें। ऊपर पानी की सतह के ऊपर एक परत आएगी, उसको उतार दें और उसको जो बीच का पानी बचता है आप उसको किसी दूसरी बोतल में भरकर सावधानी से भरकर उसको रख लें और आपका lime water आपके पास तैयार है। आप इसको अब इस्तेमाल कर सकते हैं। चूना आप या तो फेंक सकते हैं उसको या घर में चूना भी खा सकते हैं। पान जो खाते हैं लोग उनमें चूना डालकर खाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। लेकिन आज हम सिर्फ lime water की बात करते हैं तो lime water बनकर आपका बिल्कुल तैयार है। अब आते हैं इसको कैसे इस्तेमाल किया जाए।
हम पहले बता दें आपको बच्चों के लिए सेवन विधि क्या है। दोस्तों, एक साल से कम बच्चे को, जितने महीने का बच्चा हो उतनी ही बूंदें यह चूने का पानी दूध में मिलाकर उसको सुबह शाम दे सकते हैं। एक साल से लेकर आठ साल के बच्चों को आधा कप पानी या दूध में पंद्रह से बीस बूंद या चौथाई से आधा चम्मच दिन में दो बार दूध के साथ पिलाते रहें। बच्चों के दूध के विकार मिटाने के लिए ये रामबाण उपाय है। पाँच सात दिन में ही बच्चे की हालत में तेजी से सुधार आएगा, दांत आसानी से निकलेंगे और बच्चे हष्ट-पुष्ट बनते जाएंगे। बड़ों के लिए सेवन विधि, इसका एक चम्मच रोजाना आप पानी में, सब्जी में, छाछ में या दही में सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि इसके सेवन से जोड़ों का दर्द, खून की कमी, हड्डियों की कमजोरी, दांतों की कमजोरी और तमाम पुरुष रोग और इसी तरह के अन्य कई सारे रोग जड़ से समाप्त हो जाते हैं। इतना अच्छा और इतना बेहतरीन उपाय है ये दोस्तों कि आप इसको एक बार शुरू करेंगे तो आपको खुद इसके चमत्कारी फायदे देखने को मिलेंगे। दोस्तों, यदि हम इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों, अब आप ये सोच रहे होंगे कि आखिर ये चूना मिलेगा कहाँ से, तो आप किसी भी हार्डवेयर की दुकान से आप इसको लेकर आ सकते हैं। ये डली वाला चूना, आपने देखा होगा कि जो पान वाले चूना रखते हैं ये वही चूना है, लेकिन ये पानी मिलाने के बाद वाला चूना होता है। आप पानी मिलाने से पहले वाला चूना लेना है आपने, डली वाला चूना जिसमें जिसमें पानी ना मिला हुआ हो पहले कभी। तो आप किसी भी हार्डवेयर की दुकान से, जहाँ पर पुताई का सामान मिलता है, बहुत से लोग हैं आज भी जो घरों में चूने से ही पुताई करते हैं, ये वही वाला चूना है दोस्तों। आप इसको ले आएँ और आपको जो हमने मात्रा बताई है इसमें, उसी हिसाब से आप इसमें चूना लें और उसमें उतना ही पानी मिलाकर इसको तैयार कर लें। दोस्तों, इसको बनाना कितना आसान है, बहुत आसान है। आप इसको बनाएं और इसके हेल्थ बेनिफिट इतने ज़्यादा हैं कि आप खुद आश्चर्यचकित रह जाएंगे जब इसको आप इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारी ये वीडियो और बताए गए नुस्खे, बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।